सर चुनावी प्रचार का शोरगुल तो थम गया है अक्विल मतदान होना है काफिक शुकता है देखिए राज़तान में अंडर करण चल रहा है पुरी प्रदेश के अंदर लहर चल रही है कॉंग इसकी वो मैं महसुस करता हूं गाउं के गाउं जो है जो पहले भारदी जंद बारी सबर्तन में थे अनुबव कहता है कि जो लोग जा कि आए उनको खुद का अश्र हो रहा है कि हम तो गए ते गाम में पताने हैं गाम तो पुरा मरवीज़वी का है और मैं कौंगेश ही हूं तो क्या तो बात करें गें से वह जाकर देखते हैं पुरा गांग बदल गय कॉंग में हो गया है इसके मोच से कामोच से तो इस बहुत बड़ी ख़वर है यह और यही ख़वर मैं जहपुर के लायरात को तो मेरे कंट्रोर में मिली जहां से बात करू चानुएर रहे हैं सब जगर अंडरकरंड की बात हो रही है अंडरकरंड रहा है तो हमके गमिदा जीत जाएंगे, जो लगता जीतने रहे हैं. अंडरकरन चले गए तो इस सर्काव बने गए हमारी. मेरा मानना है. राखली को नोटिस दिया गया है, चुना होगे हैं। यह तो नोटिस देते हो, उन्नों कोई कोमेंड करें जूत नहीं हैं. तो दिल्ल के निता है बढ़काने के लिए इनने कोई हमारी हमारी इश्कीम होगे अलोसाने करें जबकि हमारी कानून हमारी इश्की में हमारी गारंटी है उस पर बैस हो सकती थी तो उस पर कुछ नहीं किया इन लोगों ने इसका मतलब है कि यह खाली बढ़का ने लिए आया है और मैंने कल भी कहा था कि मोधी जी को तो जो बाता बोले थे मेरे बारे में गुजरात के कौंगिस के लिए तो मैं गुजराती हूं में कहा जाओंगा मैं किसके पास जाओंगा और वो मतलब भावना बढ़का करके गुजरातियों की यह कहना चाहिए कि बाउग हो करके वोट लेगे चुना जीत गए तो मैं भी कह रहा हूं कि गुजराती आगे गुम रहे हैं जाओंगा मैं तो रास्तानवासी हुआ जाओंगा मैं तो थांसु दूर ने कह चुका हूं तो मेरे लिए तो रास्तानवासी है तो रास्तानवासी जो है उनको मैं कहूंगा मैं कहां जाओंगा तो मुझे वो जीता है तो मुझे वो जीता है तो गुजरात में मोधी को जी कर जवाब देचुका हूं उसका तो पशो से आप तीन दिन तक जाएंगे तिलन गाना में कर ना कर दोरे में फिर आएंगे बाफिस दू दिन के दौरे में जांगे बाफिस राहिस्तान के साथ और प्रदेशों में जहां पर चुनाओ गोरे है किया मगो लग रहा तका मेज़गर में, मिजराम में, तिलनगना नभी अच्छी बुड़ा रही है.